गुड इवनिंग एवरीबॉडी, नमस्कार नमस्कार। मैं कार्तिक गुप्ता आप सभी का mp adda247 के ऑफिशियल YouTube Channel पर बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूं। आपको पता है ये हमारा वोकैबुलरी सेशन जिसमें आप सीखते हैं वोकैब को, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं कुछ फ्रेजल वर्ब की। जैसे एक ब्रिंग नाम की एक फ्रेजल वर्ब होती है, ऐसी बहुत सारी फ्रेजल वर्ब होती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हम एक करके इन्हें डिस्कस करेंगे। फ्रेजल वर्ब होती क्या है आपके न्यूज़पेपर में आपको मतलब एक एक बहुत बड़ी शब्दों को छोटे रूप में कह देना फ्रेजल वर्ब कहलाती हैं। तो चलिए आइए हम सीखते हैं आज से फ्रेजल वर्ब और बड़े लॉजिक के साथ सीखेंगे और बहुत निमोनिक्स के तरीके से सीखेंगे कि क्या होती हैं फ्रेजल वर्ब। तो चलिए आइए मेरे साथ बात करते हैं, welcome करते हैं सेशन में आप सभी का। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ेंगे और जानेंगे कि एक फ्रेजल एक कोट के साथ हम स्टार्ट करेंगे कि I will success in life, I will success in life not immediately but definitely. कि मैं इमीडिएटली सक्सेस नहीं हो पाऊंगा, कोई बात नहीं, लेकिन एक दिन डेफिनेटली सक्सेस बनूंगा। तो यही कोट आपको सबके अपनी अपनी लाइफ में लिखना चाहिए और अपने अपने की कोई यदि व्यक्ति हारता है, कोई एग्जाम नहीं निकलता है, घबराने की जरूरत नहीं, बस स्ट्रेटेजी बदलने की हमें जरूरत है। चलिए आइए देखते हैं कहानी को। एक फ्रेजल वर्ब होती है, फ्रेजल वर्ब को हम कहते हैं, फ्रेजल वर्ब जो होती हैं उन्हें हम कहते हैं कि वो एक डिफरेंट मीनिंग में यूज होती हैं। चलिए आइए जानते हैं, समझते हैं बात को। एक फ्रेजल वर्ब हमारे पास क्या आती है, एक फ्रेजल वर्ब हमारे पास आती है ब्रिंग आउट। क्या आती है? Bring out. Bring out का मतलब क्या होता है? पब्लिश करना, किसी भी चीज को पब्लिश करना या प्रकाशित करना, उसी को हम क्या कहते हैं? Bring out. तो इस फ्रेजल वर्ब को कैसे याद रखें? ब्रिंग का मतलब होता है लाना, आउट का मतलब होता है बाहर। जब आप किसी चीज को अंदर से बाहर लाते हैं तो इसका मतलब आप उसे पब्लिक कर रहे हैं, पब्लिक के सामने ला रहे हैं। तो भूलिएगा मत, ब्रिंग ब्रिंग आउट का मतलब होता है पब्लिश करना। Got it? तो पहली आपके पास फ्रेजल वर्ब आती है ब्रिंग आउट। ब्रिंग आउट का मतलब हो गया पब्लिश करना। ब्रिंग का मतलब लाना, आउट का मतलब होता है बाहर। और जब आप किसी चीज को बाहर लाते हैं तो इसका मतलब आप पब्लिश करते हैं। क्या करते हैं आप? पब्लिश करते हैं। चलिए आइए जानते हैं कहानी को, समझते हैं। आगे की कहानी को देखेंगे। एक अगली ईडियम हमारे पास आती है ब्रिंग ऑफ। क्या आती है? Bring off. Bring off को आप सभी लोग जानते होंगे। ब्रिंग ऑफ की यदि हम बात करेंगे तो जानने की कोशिश करते हैं। ब्रिंग ऑफ का मतलब क्या होता है? ब्रिंग ऑफ का मतलब, ब्रिंग मतलब होता है लाना, ऑफ का मतलब होता है बंद कर देना। जब घर में कोई एक दारू पीने वाला व्यक्ति दारू लेकर आता था और फिर उसका इंपैक्ट बच्चों पर पड़ता था, तो उसने इस कठिन कार्य को मैं क्या कर दी, घर पे दारू लाना कर दी बंद, अल्कोहल लाना ही कर दिया बंद। तो उसने क्या की, एक बड़ी कठिनाई वाली समस्या पर विजय प्राप्त कर ली, उसे कंट्रोल कर लिया। इसी को हम कहते हैं ब्रिंग ऑफ।
तो ब्रिंग ऑफ यदि हम जानेंगे तो समझेंगे to succeed in doing something difficult, किसी ऐसे कार्य में, कोई कठिन काम करने में सफल हो जाना ही क्या कहलाता है, ब्रिंग ऑफ कहलाता है। याद रखना ओ डबल एफ ऑफ की बात यहां पर कर रहा हूं, ओ डबल एफ ऑफ की बात यहां पर कर रहा हूं, ठीक है। तो ऑफ का मतलब होता है बंद कर देना और ब्रिंग का मतलब होता है लाना। जब आपने किसी कार्य को लाने में बंद कर दिया तो इसका मतलब क्या है, आपने किसी कठिन कार्य पर क्या कर ली, विजय को प्राप्त कर ली, उस कार्य करने में आप सफल हो जाते हैं। तो इसी को हम क्या कहते हैं, ब्रिंग ऑफ। अभी पहली क्या आई थी, ब्रिंग आउट, दूसरी क्या आई, ब्रिंग ऑफ। चलिए अब हम चलते हैं तीसरे के पास। तीसरे के पास देखेंगे एक होता है ब्रिंग अप। क्या होता है ब्रिंग अप? ब्रिंग अप का मतलब क्या होता है, ब्रिंग का मतलब होता है लाना, अप का मतलब होता है ऊपर। जब आप किसी भी चीज को ऊपर लेकर आएंगे तो इसका मतलब क्या है, आप उसे बड़ा कर रहे हैं, आप उसे क्या कर रहे हैं, बड़ा कर रहे हैं, या फिर आप उसका साइज को बढ़ा रहे हैं। या जैसे कि बच्चे को हम जब छोटे से बच्चा बड़ा होता है तो ब्रिंग अप होता है, तो इसका मतलब होता है पालन पोषण करना या उठाना, ठीक है, या उठना, इस सेंस में हम यूज करते हैं। तो ब्रिंग अप का मतलब याद रखना है, एक छोटे से बच्चे से याद रखना है, ये छोटा सा बच्चा क्या जा रहा है, ये दूध की बोतल उठाने जा रहा है तो खुद उठा, उठ, खुद झुकेगा और उठेगा। तो याद रखना ब्रिंग अप का मतलब क्या होता है कि टू इंक्रीज समथिंग। जब हम किसी चीज को इंक्रीज करते हैं, टू रेज करते हैं, उसी को हम कहते हैं ब्रिंग अप, ठीक है। चलिए आइए अब अगले वर्ड पर आते हैं। एक हमने क्या क्या पढ़ लिया पहले आपको बता देते हैं। एक हमने पढ़ा अभी ब्रिंग आउट मतलब पब्लिश करना, एक हमने पढ़ा bring off to succeed in doing something difficult, कि कोई ऐसे कार्य करने में सफल हो जाना जो डिफिकल्ट था। फिर आया ब्रिंग अप। ब्रिंग अप का मतलब क्या होगा, ब्रिंग का मतलब लाना, अप का मतलब ऊपर। जब आप ब्रिंग अप करते हैं तो इसका मतलब क्या हो जाता है कि आप किसी चीज को नर्चर कर रहे हैं, किसी चीज को पोषित कर रहे हैं, किसी को पोषण कर रहे हैं या फिर किसी को बड़ा कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, ब्रिंग अप। चलिए एक आती है ब्रिंग राउंड। क्या आती है, ब्रिंग राउंड। ब्रिंग राउंड का मतलब क्या होता है, ब्रिंग का मतलब होता है लाना, ब्रिंग, ब्रिंग का मतलब क्या होता है लाना, राउंड का मतलब होता है चारों तरफ। जब किसी के पेरेंट्स, किसी की गर्लफ्रेंड के पेरेंट्स नहीं मान रहे हो तो सबसे अच्छा आइडिया है उन, उन पेरेंट्स को चारों धाम की यात्रा करा लाओ। और जब आप उसे, उन्हें चारों धाम की यात्रा करा लाएंगे तो आपको, आपको अपनी गर्लफ्रेंड से शादी करने में दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि वो तो कहेंगे यार लड़का इतना अच्छा है, अभी से हमें चार धाम की यात्रा करवा दी, तो वो क्या हो जाएंगे, राजी हो जाएंगे आपको अपनी बात से। तो ब्रिंग राउंड का मतलब होता है, ब्रिंग का मतलब लाना और राउंड का मतलब होता है चारों तरफ। जब आप किसी को चारों धाम की यात्रा करा लाएंगे तो व्यक्ति आपके ही फेवर में रहेगा, आपके ही गुणगान गाएगा। तो ब्रिंग, इसे हम बोलते हैं ब्रिंग राउंड कहते हैं। Got it. चलिए अब आगे कहानी समझते हैं। इसी को आता है, इसी को हम कहते हैं टू मेक वन एग्री, अपने पक्ष में कर लेना। क्या कर लेना, अपने पक्ष में कर लेना। डन।
चलिए अब आगे की बात समझते हैं। आगे की बात करेंगे तो एक बात याद रखना, bring round, bring up, bring off, bring up, ठीक है, याद रखिएगा। अगली बात पे चलते हैं। एक अगली इडियम, अगला फ्रेजल वर्ब क्या आती है, ब्रिंग फॉरवर्ड। ब्रिंग फॉरवर्ड को देख रहे हो कैसे मैंने दिखाया है यहाँ पर। ब्रिंग फॉरवर्ड की यदि हम बात करेंगे दो मिनट के लिए, हम एक बात इमेज से समझने की कोशिश करते हैं। आप इस वेटर को देख रहे होंगे, वेटर, वेटर क्या कर रहा है, ब्रिंग फॉरवर्ड, कि खाना कहीं से लाया और आपके सामने रख रहा है, फॉरवर्ड। तो ब्रिंग फॉरवर्ड, ब्रिंग का मतलब लाना और फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे। जब कोई चीज आप आगे लेकर आओगे तो इसका मतलब किसी के सामने उसे क्या करोगे, प्रेजेंट करोगे, प्रस्तुत करोगे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, ब्रिंग फॉरवर्ड। कि जैसे कि एक, अ, एसपी ने कहा पुलिस वालों से कि इस पुलिस, इसको, उसको मेरे सामने प्रेजेंट किया जाए, तो हम क्या कहेंगे, ब्रिंग फॉरवर्ड। क्या किया जाए, ब्रिंग फॉरवर्ड किया जाए, ठीक है। अब एक बात याद रखिएगा, ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है, ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब होता है टू प्रेजेंट करना, प्रस्तुत करना। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर हम देखना चाहेंगे, I realise that when I bring forward proposal, कि मुझे रियलाइज हुआ, रियलाइज होता है कि जब मैं I bring forward proposal, कि जब मैं प्रपोजल को क्या करूंगा, प्रस्तुत करूंगा, they will have to be judged, कि तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, उसे जज करना पड़ेगा ऑन their merits, और उनको their merits मतलब उनकी मेरिट्स पर उन्हें क्या करना पड़ेगा, जज करना पड़ेगा। तो ब्रिंग फॉरवर्ड, ब्रिंग फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है, ब्रिंग का मतलब होता है लाना और फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे। जब आप किसी चीज को आगे लेकर जाते हैं तो उसे हम कहते हैं ब्रिंग फॉरवर्ड, ठीक है। ऐसी ही इंटरेस्टिंग बातें, इंटरेस्टिंग वॉकिव को पढ़ने के लिए आप इस सेशन को लाइक जरूर कर लें, शेयर जरूर कर लें। बहुत इंपॉर्टेंट वॉकेव है, बहुत इंपॉर्टेंट आपके वर्ड्स हैं, और ये वर्ड्स कोई किसी पर्टिकुलर एक एग्जाम के लिए नहीं है। ये पूरी की पूरी वीडियो आपकी CDS, NDA, SSC, bank, okay, as well as Vyapam, सभी एग्जाम से पूछे जाते हैं। तो आराम से पढ़िए, इन्हें समझने की कोशिश करिए। यदि आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, आप ट्रिक वाइज याद रखेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे, आपको पढ़ने में बहुत आसानी होने लगेगी। और जब आप पढ़ने में बहुत आसानी होने लगेगी तो आप न्यूज़पेपर को, नॉवेल्स को इजीली रीड आउट कर पाएंगे। चलिए आप आगे की तरफ बढ़ते हैं। आगे की तरफ बढ़ेंगे तो जानेंगे एक होता है ब्रिंग अबाउट। ब्रिंग का मतलब होता है लाना, अबाउट का मतलब होता है के बारे में। जब आप कोई चीज ला रहे हैं तो किसी कारण से ला रहे हैं, किसी कारण से ला रहे हैं, तो इसका मतलब होता है कॉज टू हैपन, मतलब कारण होना। He he brought about his company's collapse, कि जो कंपनी के कोलैप्स हुई उसके होने का कारण क्या था, बाय his reckless spending, कि जो उसने रेकलेस स्पेंडिंग की है यही उसका क्या बना, कंपनी के कोलैप्स होने का कारण बना, बर्बाद होने का कारण बना। तो इसका मतलब क्या होता है, ब्रिंग अबाउट का मतलब होता है कॉज टू हैपन, कि मतलब किसी चीज का कारण बनना, किसी चीज का क्या बनना, कारण बनना, इसी को हम कहते हैं ब्रिंग अबाउट। Thank you. चलिए अब आगे बात करते हैं, आगे बात को समझने की कोशिश करेंगे। एक अगला वर्ड हमारे पास क्या आता है, अगला वर्ड आता है ब्रिंग फोर्थ।
ब्रिंग का मतलब क्या होता है? लाना। फोर्थ का मतलब होता है चौथा। जब आप तीन चीजें ऑलरेडी आपके पास थी, चौथी आप ले आए तो इसका मतलब कुछ नया प्रोड्यूस कर लिया आपने। क्या कर लिया? चौथा कुछ नया प्रोड्यूस किया। तो ब्रिंग फोर्थ, ब्रिंग फोर्थ हमें याद रखेंगे। ब्रिंग फोर्थ का मतलब होता है कि या तो जन्म देना या किसी की चीज की उत्पन्न करना, किसी चीज को या तो जन्म देना या किसी चीज को उत्पन्न करना, ठीक। तो या तो क्या किया उसने अपने चौथे बच्चे को जन्म दिया, तो क्या कहेंगे? ब्रिंग फोर्थ, कि उसका चौथा बच्चा आ गया है, ठीक है, उसे लाएगा तो ब्रिंग फोर्थ हो गया। या ब्रिंग फोर्थ का मतलब क्या होता है? तीन चीजें ऑलरेडी थी, जब एक नई चीज को हमने क्या कर लिया, क्रिएट कर लिया, प्रोड्यूस कर लिया, उसी को हम क्या बोलते हैं? ब्रिंग फोर्थ कह देते हैं। क्लियर कहानी? तो इसी का मतलब क्या हुआ कि जैसे लिखा हुआ है Maddy brought forth a new line of clothes, कि उसने मैडी ने क्या किया कि एक नई लाइन कपड़ों की और प्रोड्यूस कर ली, और उत्पन्न कर ली और क्रिएट कर ली, that is called bring forth. चलिए अब आगे की कहानी को समझते हैं। आगे की कहानी को समझने की कोशिश करेंगे। एक होता है ब्रिंग अंडर। ब्रिंग का मतलब लाना, ब्रिंग का मतलब क्या होता है? लाना। अंडर का मतलब क्या होता है? नीचे। जब आप किसी को अपने नीचे ले आएंगे तो इसका मतलब क्या होगा? जब अपने नीचे ले आएंगे किसी को, जैसे ब्रिंग अंडर, अब कोई व्यक्ति मेरे नीचे आ चुका है तो इसका मतलब क्या है? वो मेरे अकॉर्डिंग काम करेगा। तो मतलब किसी के बस में करना, किसी को बस में करना, सबड्यूड करना। क्या करना? सबड्यू करना या फिर टू कंट्रोल करना। इसी को हम क्या बोलेंगे? टू कंट्रोल करना। Got it? ऐसी ही इंटरेस्टिंग बातों को आपको I hope so आप मजे ले रहे होंगे इस क्लास में, और मुझे पता है, उम्मीद है कि आप बेहतरीन और बेहतर की तलाश में हमेशा रहते हैं और इस सेशन को बहुत प्यार आप लोग देंगे। और इस सेशन को बनाने में बहुत मेहनत लगती है। आप माने तो अच्छी बात है, ना माने तब भी ठीक है, लेकिन मैं आपको सच बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस सेशन को बनाने में जी और जान लग जाती है। तो इस सेशन को बनाने, इस सेशन को बहुत बहुत सपोर्ट करिए, क्योंकि यदि वोकैब इंप्रूव नहीं कर पाओगे तो इंग्लिश इंप्रूव नहीं कर पाओगे। और इतने, इतनी आसान तरीके, आसान तरीके से आपको इंग्लिश सीखने का मौका मिल रहा है, तो आप सीखिए, आप वोकैब याद करिए, ठीक है। तो देखिए ये बात को हमें क्या आया था, पहले हमने याद किया ब्रिंग अप, फिर bring out, bring up, bring off, फिर क्या आया? ब्रिंग अप आया, ब्रिंग राउंड आया, ब्रिंग अबाउट आ गया, यस और नो, ब्रिंग अंडर आ गया। तो ब्रिंग अंडर का मतलब क्या होता है? सबड्यू टू कंट्रोल करना, बस में करना। He was brought under by his boss, की जो उसके, उसे किसमें, किसने बस में कर रखा है, उसके बॉस के द्वारा उसे बस में किया गया है। आगे देखते हैं एक वर्ड क्या होता है, ब्रिंग डाउन। ब्रिंग का मतलब होता है लाना और डाउन का मतलब होता है नीचे। किसी को पकड़कर नीचे ले आना, तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसकी रेपुटेशन को खत्म कर देना, उसकी रेपुटेशन को क्या कर देना, खत्म कर देना। That is called क्या होता है, ब्रिंग डाउन। क्या होता है, ब्रिंग डाउन। अब हो सकता है वो किसी गवर्नमेंट को, जैसे कि एमपी में आपको याद है कि एमपी में क्या किया था, बीजेपी ने कांग्रेस को ब्रिंग ब्रिंग डाउन कर दिया था, नीचे गिरा दिया था और खुद की सरकार उन्होंने बनाई थी। तो इसी को हम जनरली जब हम कोई सत्ता से नीचे गिराते हैं तब यूज करते हैं ब्रिंग डाउन, ठीक है। रिड्यूस इन पोजीशन, यदि कोई व्यक्ति कुर्सी पे बैठा है, उसको तुमने कुर्सी छीन ली, उसको धक्का मार दिया, तो वो क्या कर दिया, ब्रिंग डाउन कर दिया। इसका मतलब उसकी पोजीशन को आपने क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। क्या कर दिया, पोजीशन को आपने रिड्यूस कर दिया। That is called सत्ता से नीचे गिराना कहते हैं इसे हम, कि पद में कमी कर देना।
आगे की बात को समझेंगे, आगे की बात को समझेंगे। एक वर्ड होता है bring over, bring over like वही होगा ब्रिंग राउंड और ब्रिंग ओवर। हम यहाँ से एक वर्ड बताएंगे आपको क्या होता है ब्रिंग राउंड और ब्रिंग ओवर। साइड में लिख लेना ब्रिंग राउंड और ब्रिंग ओवर, ये दोनों बराबर होते हैं बेटा, ब्रिंग राउंड और ब्रिंग ओवर। तो याद रखना ब्रिंग राउंड और ब्रिंग ओवर दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो याद रखना ब्रिंग राउंड ब्रिंग ओवर को हम याद रख पाएंगे। ब्रिंग ओवर का मतलब होता है किसी को अपने पक्ष में करना, और जब कोई चीज आपके ओवर हो रही हो, चारों तरफ है, तो इसका मतलब क्या है, आप कंट्रोल कर लेंगे उसे, कि अपने बस में कर लेना। चलिए आगे की बात देखते हैं। आगे की बात देखेंगे, एक होता है ब्रिंग बैक। एक आपको याद है हनी सिंह का गाना था bring me back, bring me back. तो ब्रिंग मी बैक का मतलब क्या होता है कि मुझे याद दिला देना, टू कॉल टू माइंड, कि मुझे याद दिलाओ कि मैं कौन हूं, मैं कहां से आया हूं, क्या मेरा मतलब है। तो इसका मतलब क्या होता है ब्रिंग बैक। तो हनी सिंह का एक गाना भी, हनी सिंह का ही आया था आई थिंक, मुझे लग रहा है ब्रिंग मी बैक, शायद आई थिंक हनी सिंह या किसी का था, मुझे एग्जैक्ट नाम याद नहीं आ रहा, शायद आई थिंक मैं सही हूँ। तो ब्रिंग बैक का मतलब क्या होता है, ब्रिंग का मतलब लाना, बैक का मतलब होता है वापस। तो to call to mind, to call to mind का मतलब होता है याद दिलाना, कि उसे याद दिलाना कि मैं हूं कौन, ब्रिंग मी बैक, ठीक है, मुझे याद दिलाओ। तो याद रखना ब्रिंग बैक का मतलब क्या होता है, टू कॉल टू माइंड, या फिर इसे याद दिलाना। आगे बात करते हैं, एक वर्ड होता है ब्रिंग इन। क्या होता है ब्रिंग इन? ब्रिंग का मतलब लाना, इन का मतलब होता है अंदर। जब आप घर के अंदर कुछ चीजें लाते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, ब्रिंग इन कहते हैं। तो इसका मतलब आप घर के अंदर जब कोई नई नई चीजें लेकर आ रहे हैं, पैसा लेकर आ रहे हैं, तो क्या कहते हैं, ब्रिंग इन करते हैं। जब लड़के की जॉब लग जाती है तो वो पहली बार जब घर आता है तो वो क्या करके आता है, ब्रिंग इन करके आता है। तो इसका मतलब कमाई लेकर आता है, कुछ नई चीज लेकर आता है। तो इसका मतलब होता है टू अर्न करना, टू इंट्रोड्यूस समथिंग न्यू, मतलब किसी कमाई करना है, कुछ नया लाना, ठीक है। तो आज की हमारी वोकेबुलरी की क्लास थी। आज हमने सीखे हैं 10 से 12 वर्ड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम में। यहाँ से आपकी वोकेबुलरी सेशन भी मजबूत होता है और आपके क्विजेस भी आते हैं। तो तैयार रहिएगा ऐसे चीज़ों के लिए। आपको हर दिन ऐसे सेशन मिलते हैं। आज दिन का चौथा दिन है ये, आज ये वोकेब सेशन का चौथा दिन है ये, और ये चौथा सेशन था। तो थैंक यू सो मच, बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा, तहे दिल से आपका धन्यवाद। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। जब तक के लिए टाटा बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय Madhya Pradesh। Thank you so much.